हेलो व्यूअर्स, मैं AstroSIR से सुरेंद्र राय स्वागत करता हूं आपको अपने चैनल में और उम्मीद करता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया होंगे। मित्रों, कभी-कभार समय के नाग फांस में व्यक्ति इस तरह से जकड़ जाता है कि लाख छटपटाने के बाद भी वह नहीं निकल पाता है। यह सब समय के कारण ही होता है। समय जब अच्छा आता है तो स्वतः सब कुछ बदल जाता है और इस समय के पैमाने को हम लोग एस्ट्रोलॉजी में ग्रहों से देखते हैं। जब ग्रह अच्छे होते हैं, अनुकूल होते हैं, तो आपके साथ सब कुछ अच्छा होता है। जब अनुकूल नहीं होते हैं तो यही समय आपको नेगेटिव प्रभाव देने लगता है। तो एक अच्छा समय आपके जीवन में आ रहा है 4 नवंबर 2023 से। 17 जून को शनि वक्री हो गए थे। उस समय से बहुत लोगों के जीवन में कुछ न कुछ रुकावटें जरूर आई होगी, लेकिन अब वह वक्री काल शनि का खत्म हो गया। 4 नवंबर 2023 से शनि मार्गी होने जा रहे हैं और सभी राशि वालों पर कुछ न कुछ शुभ प्रभाव अवश्य देंगे। और मुख्य रूप से शुभ प्रभाव देने के पीछे कारण यही है कि ये आज के दौर में ये अपनी मूल त्रिकोण राशि में बैठे हुए हैं। आपकी राशि के लिए वह जहां भी भाव पड़ती होगी उस भाव से रिलेटेड आपको हर हाल में शुभ प्रभाव मिलना ही है। तो आइए हम प्रारंभ करते हैं मेष राशि से लेकर meen rashi तक कि किस तरह का प्रभाव रहने वाला है 4 नवंबर के बाद। तो सबसे पहले हम मेष राशि को लेते हैं। तो ये मेष राशि में आपके एकादश भाव में बैठे हुए हैं। एकादश भाव लाभ का होता है, इच्छा पूर्ति का होता है, सोशल सर्किल का होता है। तो ये शनि आपके लाभ के मार्ग खोलेंगे, कोई ना कोई सोर्स ऑफ इनकम ये अवश्य जनरेट करेंगे। यदि किसी भी तरह से आपका व्यवधान उपस्थित हो गया था लाभ में, तो उस व्यवधान को अब ये दूर कर देंगे। किसी भी इच्छा को यदि आप पाले हुए थे, पूरा नहीं हो पा रही थी, और खास करके ये 17 जून के बाद उसमें रुकावट आ गई थी, तो वो इच्छा आपकी पुनः पूरी हो जाएगी। आपका ये सोशल सर्किल भी बढ़ाएंगे। अब आइए हम देखते हैं vrish rashi के ऊपर कि क्या प्रभाव रहने वाला है। तो ये आपके कैरियर भाव में गोचर कर रहा है, दसम भाव में। तो कैरियर से रिलेटेड ये शनि आपको शुभ फल प्रदान करेंगे। कैरियर में ग्रोथ दे सकते हैं, पद प्रतिष्ठा दे सकते हैं, प्रमोशन दे सकते हैं।
किसी जॉब वगैरह की तैयारी कर रहे हैं तो हो सकता है कि आपको उसमें सफलता मिल जाए। यानी हर हाल में ये कैरियर को बेनिफिट आपके जीवन में पहुंचाएंगे। अब देखते हैं mithun rashi के तरफ। तो ये mithun rashi में भाग्य भाव में है, गोचर कर रहे हैं। तो ये शनि जब वक्री से मार्गी होंगे तो आपके भाग्य के दरवाजे निश्चित तौर पर खोल देंगे। वह हर रुका हुआ काम आपका सफल होगा जो शनि किसी न किसी तरह से रोक कर रखे हुए। ये आपके भाग्य भाव में मूल त्रिकोण राशि में बैठे हुए हैं अपने। निश्चित ही भाग्य से बहुत ही शुभ समाचार आपको प्राप्त हो सकता है। आपको अपने पिता से अच्छी बॉन्डिंग होगी। पिता का यदि स्वास्थ्य खराब रहता हो तो उनकी तबीयत में आप सुधार देखिएगा। तो भाग्य से होने वाले हर काम अब आपके होंगे। शनि कुछ ऐसा करेंगे। kark rashi को देखते हैं तो ये आपके अष्टम भाव से गोचर कर रहे हैं। अष्टम भाव हालांकि अच्छा नहीं है, लेकिन शनि के लिए बुरा भी नहीं है। जिसके अष्टम भाव से शनि गोचर कर रहे होते हैं उसके आयु में वृद्धि करते हैं शनि। अगर स्वास्थ्य वगैरह खराब रह रहा होगा तो आपके स्वास्थ्य में ये सुधार करेंगे। ऐसा धन की प्राप्ति आपको ये करा सकते हैं जिस धन के बारे में आपको जानकारी नहीं हो। यदि आप कोई रिसर्च वगैरह के फील्ड में हैं, किसी गुप्त विद्या से आप जुड़े हुए हैं, तो ये शनि आपको उसमें निश्चित ही लाभ पहुंचाएंगे। singh rashi, singh rashi ये आपके सप्तम भाव से गोचर कर रहे हैं। सप्तम भाव वैवाहिक जीवन का होता है, व्यापार का होता है। तो व्यापारियों के लिए समय अच्छा रहने वाला है। आप अपने व्यापार में वृद्धि देखिएगा, नया व्यवसाय कर सकते हैं आप। जिन लोगों के पति पत्नी से रिश्ते खराब हो चुके थे, ये शनि उसमें मधुरता लाएंगे। यदि किसी भी तरह का विवाद हो गया था, विवाद का निपटारा ये शनि अपने अवधि में निश्चित ही कराएंगे। ये शनि शादी वगैरह भी करा सकते हैं। जिनकी शादी की उम्र हो गई है, शादी के इच्छुक हैं, ये शनि शादी करा सकते हैं, रिश्ते कहीं ना कहीं सेटल करा सकते हैं। kanya rashi, ये आपके षष्ठम भाव से गोचर कर रहे हैं। षष्ठम भाव ऋण रोग शत्रु का होता है, नौकरी का भी होता है। तो जो लोग नौकरी के इच्छुक होंगे, कहीं नौकरी करना चाहते होंगे, तो इस अवधि में उनको नौकरी मिल जाएगी। जो व्यक्ति किसी सेवा के कामों से जुड़े हुए हों, अगर वह काम उनका ब्रेक हो गया था तो वह काम पुनः उनका चालू हो जाएगा। किसी कर्जे में आप आ गए थे, किसी रोग के आप शिकार हो गए हों, तो आप देखिएगा कि शनि आपको उसमें भी लाभ दे रहे हैं।
स्वास्थ्य में निश्चित ही ये शनि सुधार करेंगे। तुला राशि, तुला राशि में ये पंचम भाव से गोचर कर रहे हैं। पंचम भाव विद्या का होता है, संतान का होता है, शेयर वगैरह का भी होता है, क्रिएटिव कामों का भी होता है। तो जो लोग क्रिएटिव कामों से जुड़े हुए हैं उनके लिए शनि बहुत ही अच्छा करेंगे, उनके काम में ग्रोथ होगा। विद्यार्थियों को बहुत अच्छा अचीवमेंट मिल सकता है। कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम वगैरह आप निकाल सकते हैं इस अवधि में। संतान वगैरह के प्राप्ति के इच्छुक हैं यदि आप, तो यह समय कंसीव वगैरह करने के लिए अच्छा है। जो लोग शेयर से पैसा कमाना चाहते हैं तो ये शनि अच्छा मौका देंगे अच्छी अर्निंग करने के लिए। शेयर में आपको आशातीत लाभ हो सकती है। हाँ, इसके लिए आप और ग्रहों के कॉम्बिनेशन पर अपनी कुंडली में अवश्य ध्यान दें। वृश्चिक राशि, ये आपके चतुर्थ भाव से भ्रमण कर रहे हैं। चतुर्थ भाव माता का होता है, भौतिक सुखों का होता है। माता के स्वास्थ्य में सुधार होगा यदि आपके माता का तबीयत गड़बड़ चल रहा हो तो। भौतिक सुखों की उपलब्धि हो सकती है, घर मकान के सुख मिल सकते हैं, वाहन के सुख मिल सकते हैं, यानी ये प्रॉपर्टी बनाने का आपको मौका देंगे। वाहन वगैरह की खरीदारी ये करा सकते हैं शनि मार्गी होने के बाद। धनु राशि में ये आपके तृतीय भाव से गोचर कर रहे हैं। तृतीय भाव साहस का होता है, पराक्रम का होता है। आपको ये एक साहसी व्यक्ति बनाएंगे। यदि कोई काम साहस के अभाव में रुका हुआ था तो आप ऐसा देखिएगा कि वह रुका हुआ काम को आप अपने साहस के बल पर उसे पूरा कर लीजिएगा। बोल्डनेस आपके अंदर लाएंगे, संघर्ष करने की प्रवृत्ति देंगे आपके अंदर, भाई बहनों का भी सुख देंगे। उसी तरह से मकर राशि, हालांकि आप शनि की साढ़े साती के अंतिम फेज में हैं, लेकिन ये शनि आपको धन अवश्य दिलाएंगे, आपका बैंक बैलेंस बढ़ाएंगे। यानी रुपए पैसों को लेकर अगर देखा जाए तो ये शनि आपको बहुत ही अच्छा और शुभ परिणाम देने वाले हैं। kumbh rashi, ये आपके लग्न से ही गोचर कर रहे हैं, तो आपके स्वास्थ्य में सुधार होगा, आपके पर्सनालिटी में डेवलपमेंट आएगा, समाज में एक आदर मान प्रतिष्ठा आपकी मिलेगी। तो ये शनि आपके खुद के स्वामी हैं, हालांकि आप सरस्वती के प्रभाव में हैं, लेकिन यहाँ लग्न में उपस्थित होकर शनि आपके लिए बहुत ही शुभ परिणाम करेंगे। meen rashi, तो ये आपके द्वादश भाव से गोचर कर रहे हैं। द्वादश भाव देश विदेश का होता है, द्वादश भाव खर्च का भी होता है। तो खैर शनि का तो नेचर खर्च वाला नहीं है, क्योंकि ये खर्च भी कराते हैं तो बहुत धीरे धीरे कराते हैं। हाँ, ये आपको विदेश अवश्य पहुंचा सकते हैं। यदि थोड़ा सा भी आप इच्छा लिए हुए हैं कि हमको विदेश जाना है, कोई बिजनेस वगैरह सेटअप करना है या घूमने के लिए जाना है या किसी मल्टीनेशनल कंपनी में काम करने के लिए जाना है, तो ये आपको बहुत ही अच्छा मौका देंगे। यदि 17 जून से पहले पहले आपका विदेश जाने का प्लानिंग रुक गया था तो वह समय अब आ गया है, आप पुनः जा सकते हैं। तो मित्रों, ये 30 जून 2024 तक शनि इसी अवस्था में रहेंगे, मार्गी अवस्था में ही रहेंगे। तो ये शुभ परिणाम आपके ऊपर करते ही रहेंगे जब तक ये अपनी मूल त्रिकोण राशि में बैठे हुए हैं। ये आपके राशि के लिए कम से कम एक भाव का ये शुभ प्रभाव अवश्य करेंगे और लगातार करेंगे। तो मित्रों, आज के लिए इतना ही। यदि मेरे वीडियो का कंटेंट अच्छा लगे तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thanks for watching. नमस्कार।